दोस्तों, आज तक हम खबर सुन रहे थे कि कोरोना वाइरस से चाइना में इतने लोगों की मौत हुचुकी है चाइना के बाद इरान, इटली, साउथ कोरिया और जपान में लोग कोरोना वाइरस की चपेट में आ गए हैं अब वो खतरनाक वाइरस आपके और हमारे बिलकुल करीब आ चुका है अब तक अटकले बस जपान में होने वाले ओलंपिक्स पे ही लग रही थी बट अभी देखने में आया है कि 29 मार्ट से शुरू होने वाली इंडियन प्रीमियर लीग जी हाँ IPL अपने तह समय पे हो पाईगी या फिर कैंसल ही हो जाएगी IPL के पहले और साथवी सीजन लोगसभा इलेक्शन के साथ कोइंसाइड करने की वज़े से वेन्यू चेंज करके साउथ आफरीका और UAE कर दिये गए थे लेकिन BCCI के पास अब शायद कोई option ही ना बचे क्यूंकि 70 से भी जादा देश कोरोना की चपेट में आई हुए है हाला कि officials अभी भी इसी उमीद में हैं कि कोरोना खतम हो जाएगा और IPL अपने schedule टाइम पर ही होंगे बावजूद इसके कि अभी तक कोरोना का कोई antidote या vaccine नहीं मिला है दोस्तों अपडेटिड information के लिए जल्दी से मेरे चानल को सब्सक्राइब कर ले सोमबार का दिन भारत के लिए अच्छी खबर लेकर नहीं आया इंडिया में भी कोरोना वाइरस के 3 नई case सामने आये भारत सरकार के लिए चिंता की बात ये नहीं है कि 3 नई लोगों में वाइरस का संक्रमन पाया गया है इंडियन डॉक्टर्स ने इस से पहले भी केरला में कॉरना वाइरस के तीन पेशेंट्स का उपचार करके सुरक्षित घर भेजा था लेकिन पिछले और इन तीन केसिज में अंतर है पिछले तीन लोग वुहान चाइना से आये थे और उनको एयरपोर्ट पे ही कॉरंटाइन कर लिया गया था ना वो किसी के कॉंटाक्ट में आये और ना ही इंडिया में कॉरना का कोई और नया केस पन पा सोमवार को कॉरोना से पोजिटिव पाई ये तीनों लोग 10-15 दिनों में बहुत से लोगों के कॉंटाक्ट में आये है और आशंका है कि अब भारत में भी कॉर्णा वाइरस के कनफॉर्म्ड केसिज में वृद्धी होगी PM मोदी जी ने ट्वीट करके लोगों को पैनिक ना होने और संचेत रहने का आवेदिन किया है साथ ही सभी टॉप ओफिशल्स के साथ हेल्थ एमर्जेंसी मीटिंग भी बुलाई दिल्ली का वो शक्स जिसने 25 फरवरी को वियाना से दिल्ली फ्लाइट में ट्रावल किया था कोरोना वाइरस से इंफेक्टेड पाया गया है उसके घर उसके बच्चे की जनम दिन पार्टी थी पार्टी में आये सभी महमानों को भी 14 दिनों के लिए अपने अपने घरों में क्वारेंटाइन करने के आदेश दिये गए हैं वहीं पार्टी अटेंड करने आये बच्चे नौईडा के स्कूल में पढ़ते हैं इसको देखते हुए नौईडा के दो स्कूल बंद कर दिये गए हैं ताकि ये वाइरस और लोगों तक ना फैल सके दिल्ली के इस पेशन ने आगरा में अपनी फैमली के 6 सदस्यों से मुलाकात की और अब उनको भी कॉरणा के संधिक सूची में रखा गया है 25 सरवरी से 2 मार्च तक ना जाने कितने ही लोगों तके वाइरस फैल गया होगा दोस्तों आप इंडिया की जिस भी स्टेट या सिटी में मेरी वीडियो देख रहे हैं प्लीज प्लीज अवेर रहें कि कोरणा वाइरस की आपके शहर में क्या सिचुएशन है कितने केस सामने आए हैं ताकि आप लोग अपना अच्छे से ध्यान रख सके मेरी जानकारी अच्छी लगी हो तो अपनी फ्रेंज एंड फैमिली के साथ मेरी वीडियो ज्यादा से ज्यादा शेयर करें बेंगलूरू की आईटी कंपनी में जॉब करने वाला सौफ़वेर इंजिनियर जो दुबई में हौंकों के नागरिकों के कौंटाक्ट में आने से संक्रमित हो गया था उसने बेंगलूरू से तेलन गना नौ घंटे बस में 80-90 लोगों के साथ ट्रावल किया था करनाटक गवर्मेंट का कैना है कि उन में से 88 लोगों की पहचान कर ली गई है उस इंजिनियर ने बस में ट्रेवल करने से पहले की रात अपने एक दोस्त के रूम पे बिताई थी उसके दोस्त ने भी अपने ओफिस में इमेल करके सूचित कर दिया है कि वो अगले 14 दिन वर्क फ्रोम हॉम करेगा ताकि ये बाकी लोगों तक ना फैल सके और उसके भी लाब में टेस्ट के लिए सैंपल्स भेजे गए हैं ये घातक वाइरस अटाइक पहले करता है और इसके लक्षन बाद में पता चलते हैं इसलिए भी टाइम पे वाइरस का पता लगा पाने में दिक्कत होती है और रहस्य में बना हुआ है तीसरा केस वो इटालियन टूरिस्ट जो जैपूर में कोरोना से इंफेक्टेट पाई गई थी उसने अपने ग्रुप के साथ उदेपूर से जैपूर ट्रैवल किया था पिछले दिनों में जिस जिस भी शक्स के वो कंटाक्ट में आई जैसे की कैब ड्राइवर गाइड होटल स्टाफ सभी को कंटाक्ट करके उनके सैंपल लिये जा रहे हैं और सभी को कॉरेंटाइन में रखा गया है ताकि वो बाकी लोगों से ना मिल सके और वाइरस ना फैल सके कोरोना से लड़ने के लिए देश के सभी राजे सरकारों ने कमर कसली है देश भर के हॉस्पिटल्स में आईसोलेशन वोट्स बनाए जा रहे है अगर आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी हो तो प्लीज प्लीज मेरे चानल को सब्सक्राइब करें और अवेर्नेस पहलाने में हेल्प करें